नमस्कार दोस्तों, मैं स्ट लॉजर सचिन आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूँ, आपके अपने चैनल एस्टो एन्वाइट पर, कैसे हैं आप सब, उमीद करता हूँ, बहुत अच्छे होंगे, चैनल को करें सस्क्राइब, और फिर उसके बाद जानेंगे मीन राशी, 19 दिसमबर का राशी फल, और अंत में जानेंगे वह उपायक जिसको करने से, 19 दिसमबर 2018 आपके लिए शुब हो जाएगी, शभी अशुब परिणामों से आपको मुक्ती मिलेगी मात्र एक उपायक करने से, तो चलिए शुभारम कर करते हैं पंचांग से, सुर्योदे होगा 7 बच के 12 मिनट पर, सुर्यास्त होगा 14 बच के 54 मिनट पर, तिती रहेगी शुखल पक्ष एकादशी, नचहतर रहेगा भरनी, योग रहेगा, शिव अभीजीत महूरत आज कोई नहीं है, विजे महूरत रहेगा 14 बजे से 14 बच के 40 मिनट तक, और राहु काल रहेगा 12 बच के 18 मिनट से 13 बच के 34 मिनट तक, तो राहु काल में आपको कोई भी शुख काम नहीं करना है, और इस समय में अपनी दिन चरिया को भी बड़ी सावधानी से बिताना है, तो चलिए शुभारम करते हैं अब राशी फल का, आज आपक का जादू सभी पर चलेगा, आज आपकी वानी का जादू सभी पर चलेगा, नौकरी हो या वैपार, आज सबकी आए अच्छी रहेगी, धन आने के नए रास्ते खुलेंगे, आज आप धन की बचत भी कर पाएंगे, आज के दिन आप सभी जरुरत का समान खरीद कर खर हो, ओफिस हो, उसको सजा सकते हैं, या फिर वहां के लिए कुछ निया एलेक्ट्रोनिक समान खरीद कर ला सकते हैं, और अपने ओफिस या घर को बिलकुर निया रूप दे सकते हैं, लबजरी रूप दे सकते हैं, आज आपको अपने नेत्रों का ध्यान रखना है, अनिथा उन अधिक विश्वास ना करें, अन्यता हुआ आपके विश्वास का फाइदा उठा कर आपको धोखा दे सकता है। वाइस्तियों के सहयोग से बड़ी मातरा में धन कमाया जा सकता है आज के दिन, छोटे बच्चे अपनी सिक्षा पर थोड़ा जोड़ दें, थोड़ा और कॉंसेंट्रेट करें, माता पिता भी उन पर ध्यान दें, बड़ी क्लास के छातर छातराओं को कम्प्लीशन एक्जाम भी आपको मिल सकती है, कोई कानोनी विवाद है, तो वह समाप्त हो सकता है, फैसला आपके पक्ष में आ सकता है, या mutual understanding से, केस या कोई भी कानोनी दाओं पे चल रहा है, तो वह समाप्त हो सकता है, तो कुल मिलाकर मीन राशी वालों के लिए 19 दिसंबर का दिन शुब कहा ज जब करने के बाद ही, आज के दिन का शुबहरम करें, और अपने बड़ों का आशिवाद लेकर दिन का शुबहरम करें, निश्चित तोर पे आपको सफलता मिलेगी, और आपका दिन बेहतरीन बीतेगा, हरियों, नमस्कार